महाराष्ट्र के चंद्रपुर के तोहो गांव के 22 साल के युवा किसान साहिल मोरे ने 8 एकड़ खेती में मिर्ची की फसल लगाई और नई तकनीक का इस्तेमाल करते हुए लाल मिर्च का बम्पर उत्पादन कर 40 लाख रुपए कमाए। उच्च शिक्षित होने के बावजूद नौकरी करने की बजाय खेती करने का फैसला लेकर साहिल ने अपने किसान पिता का हाथ बटाना शुरू किया और पारंपरिक खेती को छोड़ नई तकनीक का इस्तेमाल करते हुए प्रगतिशील युवा किसान के तौर पर अपनी पहचान बनाई।
चंद्रपुर से 50 किलोमीटर दूर गोंडपीपरी तहसील का ये तोहगांव भले ही छोटा गांव है, तोहगांव जाने का रास्ता भी उबड़ खाबड़ है, लेकिन इस गांव में रहने वाले 22 वर्षीय साहिल शांताराम मोरे के रास्ते में कोई रुकावट नहीं है, क्योंकि उसके सपने बड़े कुछ कर गुजरने का जज्बा दिल में है। इस खेत में जहां तक नजर जाए वहां तक लाल मिर्च और लाल मिर्च के हरे पौधे ही नजर आएंगे और लाल मिर्च के बीच काम करता ये युवा किसान साहिल। और साहिल बेहद खुश है क्योंकि उसकी मेहनत रंग लाई है। दरअसल साहिल का खेत वर्धा नदी के किनारे है। साहिल के मुताबिक पहले उसके पिता पारंपरिक खेती करते थे, जैसे सोयाबीन, चना, कपास आदि की फसल की जाती थी, लेकिन ये बाढ़ग्रस्त इलाका होने के कारण बारिश के दिनों में बाढ़ से फसल का पूरा नुकसान होता था। इसलिए साहिल ने कुछ अलग करने का सोचा और जानकारी जुटाते हुए लाल मिर्च की फसल लगाने की ठानी, क्योंकि मिर्च की फसल नवंबर महीने में लगाई जाती है, तब तक बाढ़ का खतरा भी टल जाता है। मिर्च की फसल लगा तो ली, लेकिन मिर्ची की पैदावार उम्मीद से कम ही होती थी, इसलिए साहिल ने नई तकनीक की जानकारी जुटाना शुरू कर दिया। अलग-अलग किसानों से मुलाकात की, उनकी बात सुनी, खुद ने भी नई तकनीक से खेती कैसे करते हैं इसकी जानकारी जुटाई। युवा किसान साहिल ने नई तकनीक को लेकर थोड़ा अभ्यास किया और जानकारी हासिल की कि नदी के पानी में काई बड़े पैमाने पर रहती है, जिसमें फसल के लिए उपयुक्त प्रोटीन की मात्रा बड़े पैमाने पर होती है। फसल के लिए नदी का पानी तो पहले से ही इस्तेमाल किया जाता था, लेकिन ग्रीन अलगी में मिलने वाले हाई प्रोटीन को फसल तक पहुंचाने के लिए नई तकनीक का इस्तेमाल करते हुए खेत में ड्रम फिल्टर लगाया गया। नदी से आने वाला पानी और काई इस ड्रम फिल्टर में जमा होती है और यह ड्रम फिल्टर की मदद से काई के एकदम छोटे-छोटे सूक्ष्म टुकड़े किए जाते हैं और काई युक्त पानी डीप इरिगेशन के सहारे सीधी मिर्ची के पौधों के जड़ों तक पहुंचाया जाता है। साहिल इतने पर ही नहीं रुका। फसल को खाद की जरूरत होती है, जिसके लिए मजदूर समय पर नहीं मिलते और मजदूरों पर खर्च भी ज्यादा होता है, इसलिए फसल तक खाद पहुंचाने के लिए भी नई तकनीक का इस्तेमाल किया गया। इस नई तकनीक का नाम है वेंचुरी। वेंचुरी ये तकनीक पानी के फोर्स पर चलती है। एक ड्रम में अलग-अलग खाद मिलाकर घोल बनाया जाता है और वो पाइपलाइन के जरिए फिल्टर में जाता है और वेस्ट अलग होकर पाइपलाइन के जरिए पौधों के जड़ों तक पहुंचता है। इस तकनीक से किसान का 10 गुना खर्च कम हो गया है। पहले खाद ज्यादा इस्तेमाल होती थी, अब इस तकनीक से खाद भी कम लगती है क्योंकि खाद सीधे पौधों की जड़ तक पहुंच रही है, इधर उधर नहीं गिरती। युवा किसान साहिल ने अपने खेत में डीप इरिगेशन सिस्टम लगाया। पूरे खेत में पाइपलाइन बिछाई है। ड्रम फिल्टर की मदद से पानी और खाद डीप इरिगेशन सिस्टम के पाइपलाइन के जरिए सीधे पौधों की जड़ों को मिलती है। डीप इरिगेशन सिस्टम से पानी बूंद बूंद पौधों की जड़ों को मिलते रहता है। पानी सीधे पौधों की जड़ों को मिलने से पानी की खपत भी कम होती है और पानी सीधे पौधों को मिलने से आसपास कोई घास फूस भी नहीं उगती। इस तकनीक के कारण कई फायदे हुए। इससे 10 गुना खर्च कम हो गया, लेबर कॉस्ट कम हो गई, समय की बचत हो गई और अकेला आदमी पूरे 8 एकड़ खेत को संभाल पा रहा है। ड्रम फिल्टर, वेंचुरी और डीप इरिगेशन सिस्टम जैसी नई तकनीक की मदद से युवा किसान साहिल ने अपने 8 एकड़ खेत में मिर्च की बम्पर पैदावार कर करीब 200 कुंटल मिर्च का उत्पादन किया, जिसकी कीमत करीब 40 लाख रुपए है। फिलहाल मिर्च को पच्चीस हजार रुपए प्रति कुंटल का भाव मिल रहा है। युवा किसान साहिल ने 10वीं कक्षा के बाद हार्टिकल्चर साइंस की पढ़ाई की है और अभी वो बीएससी के द्वितीय वर्ष की पढ़ाई कर रहा है। साहिल ने बताया कि वो नौकरी की बजाय खेती ही करते हुए अपने माता-पिता के पास रहना चाहता है।
आजपर्यंत मी पारंपरिक पद्धतीने मिरचीची लागण करत होतो. उत्पन्न कमी होत होतं. पारंपरिक पद्धतीत पाट पाण्याने पाणी देत होतो. खताचा खर्च खूप अवाढव्य होत होता. लेबर कॉस्ट खूप लागत होती. मधात विडिंग खर्च खूप लागत होता. त्यामुळे आम्ही नवीन तकनीक वापरली. ड्रीप इरिगेशन सिस्टम लॉन्च झालेलं होतं तेव्हा आम्ही मग त्याला इन्स्टॉल केलं. उत्पन्नात वाढ या ड्रीप इरिगेशन इन्स्टॉल केल्यामुळे काही आमचा खर्च खूप कमी झाला. खर्च कमी झाला अशा पद्धतीने की खत दे लेबरद्वारे देत होतो आम्ही, ते आता ड्रीप इरिगेशनद्वारे देऊ लागलो. झाडांच्या मुळाजवळ डायरेक्ट पडत असल्यामुळे खताचं वेस्ट हे होत नव्हतं. झाडाला लागते तेवढंच देऊ शकत होतो आम्ही. क्वांटिटी मेजर करून देता आलं, जेणेकरून आमचा खर्च कमी झाला त्याच्यामुळे, ड्रीप इरिगेशन सिस्टममुळे. आणि पारंपरिक पद्धतीत असं होतं का टाकून दिलं घरी आलं असं होत होतं, म्हणजे वेस्ट खूप होत होता, खर्च खूप होत होता. मग आम्ही ते ड्रीप इरिगेशन इन्स्टॉल केल्यामुळे खर्च कमी होऊ लागला. मा माझ्या शेतकरी बांधवांना मी सांगू इच्छितो की उत्पादन खर्च कसं कमी करता येईल याच्यावर आधी लक्ष दिलं पाहिजे. आधुनिक पद्धतीवर जर आपण जर भर टाकला तर त्याच्यात असं होईल का आपला उत्पादन खर्च हा कमी होईल आणि उत्पन्नात वाढ येईल, जेणेकरून उत्पादन खर्च जसा कमी झाला आपल्याला मुनाफा जास्त मिळेल.
मी आधुनिक पद्धत वापरून आठ एकरमध्ये मिरची या पिकाची लागण केली आणि आधुनिक पिकाची तंत्रज्ञान वापरल्यामुळे मला जास्त उत्पन्न आलं. चाळीस लाखाचं मिरची मी विकलेली आहे आणखी दहा लाखाच्या मिरचीची अपेक्षा आहे मला.
चंद्रपुर के तोहगांव से INBCN NEWS के लिए सुनील ताइडी की एक्सक्लूसिव रिपोर्ट।